हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Rakesh Kapoor और आप देख रहे हैं judicial competition times की वीडियो सेशंस। इससे पहले आज के सेशन को स्टार्ट करें, वो सभी लोग जो लोग जुडिशियल एग्जामिनेशंस के लिए तैयारी कर रहे हैं वो मेरी website judicialcompetitiontimes.in पर विजिट करके वेरियस कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा मेरे YouTube Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे जितने भी वीडियो के नोटिफिकेशंस हैं वो आपको सबसे पहले मिल जाएं। तो चलिए ठीक है, आज के सेशन को स्टार्ट करने से पहले कुछ बेसिक सी चीज़ें देख लेते हैं कि आज हम इस वीडियो सेशन में क्या पढ़ने वाले हैं। देखिए, CrpC में हमने जगह जगह पर कुछ वर्ड्स का इस्तेमाल किया है, जैसे metropolitan magistrate, executive magistrate, judicial magistrate, या सिंपली एक पर्टिकुलर वर्ड जो कि सिर्फ मजिस्ट्रेट है उसको भी हमने यूज़ किया है। अब इस मजिस्ट्रेट को हम जुडिशियल मजिस्ट्रेट माने या एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट माने या मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट माने, इन सभी चीज़ों को समझने के लिए हमारे पास कुछ रेफरेंसेस दिए हैं section नंबर 3 में। तो आज के इस सेशन में हम लोग तीन डिफरेंट सेक्शंस को स्टडी करने वाले हैं, section नंबर 3, section नंबर 4 और section नंबर 5 को। तो इसके सभी कंटेंट जो कि आपके बेयर एक्ट में दिए हैं उनको डिटेल में स्टडी करते हैं और देखते हैं कि इन सभी में क्या चीज़ मेंशन की है। तो चलिए ठीक है, बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन के साथ। तो चलिए ठीक है, स्टार्ट करते हैं आज के सेशन के साथ और देखते हैं section नंबर 3 में क्या-क्या चीज़ें मेंशन की हैं। सब लोग जरा स्क्रीन पर फोकस कीजिए ताकि हम जो भी कंटेंट स्टडी कर रहे हैं वो प्रॉपरली आपको अच्छे से समझ में आ जाए, क्योंकि बेयर एक्ट में जो लैंग्वेज है वो थ्रू आउट CrpC इस्तेमाल होती है और जब हम लोग कोई केस लॉज को भी स्टडी करते हैं तो वहाँ पर भी इसी लैंग्वेज का रेफरेंस आता है। तो नॉर्मली स्टूडेंट्स को मैंने देखा है कि वो बेयर एक्ट की लैंग्वेज को प्रॉपरली अंडरस्टैंड नहीं करते, जिसकी वजह से जब हम किसी केस लॉज को या जजमेंट्स को रीड करते हैं तो सही एनालॉजी वो परसीव नहीं कर पाते। तो चलिए ठीक है, देखते हैं section नंबर 3 में सबसे पहले क्या बात मेंशन की है। Section number 3 basically construction of references के बारे में बात कर रहा है। कंस्ट्रक्शन का मतलब होता है किसी भी बात को कंस्ट्रू करना, यानी उसका कोई भी मीनिंग ड्रॉ करना। अब हमारे पास CrpC में कुछ रेफरेंसेस दिए हुए हैं, उन रेफरेंसेस को हम यहाँ पर कंस्ट्रू कर रहे हैं। अब section नंबर 3 में क्या रेफरेंसेस दिए हैं और उनका क्या कंस्ट्रक्शन या क्या हम उसे कंस्ट्रू करेंगे, जरा जल्दी से देख लेते हैं। स्क्रीन पर देखिए, वो कहते हैं in this code any reference without any qualifying words to a magistrate shall be construed unless the context otherwise requires. Meaning thereby कि अगर मान लो जो वर्ड हम यहां पर इस्तेमाल कर रहे हैं, हम क्या वर्ड इस्तेमाल कर रहे हैं, मजिस्ट्रेट। अगर मजिस्ट्रेट के कॉन्टेक्स्ट में हमारे पास कुछ और रेफरेंस ना दिया हो तो हम इस वर्ड को मजिस्ट्रेट को कैसे कंस्ट्रू करेंगे? क्या हम इसको मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट मानेंगे, क्या हम इसको जुडिशियल मजिस्ट्रेट मानेंगे, या हम इसको एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट मानेंगे? अगर कुछ भी नहीं लिखा ना तो जुडिशियल मजिस्ट्रेट लिखा है, ना मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट लिखा है, ना एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट लिखा है। अगर रेफरेंस में कहीं पर सिर्फ एक ही वर्ड आया है और वर्ड जो है वो लिखा है मजिस्ट्रेट, तो इसका क्या मीनिंग निकालेंगे हम? इस कॉन्टेक्स्ट में वो कहते हैं in relation to area outside the metropolitan area, यानी कि कोई ऐसा एरिया जो कि मेट्रोपॉलिटन एरिया से बाहर का एरिया है, वो एरिया जो मेट्रोपॉलिटन एरिया नहीं है, वहां पर अगर कोई भी वर्ड इस्तेमाल हुआ है और वर्ड इस्तेमाल हुआ है मजिस्ट्रेट, तो उसका मीनिंग होगा जुडिशियल मजिस्ट्रेट। यानी कि अगर तो कोई ऐसा एरिया है जो मेट्रोपॉलिटन एरिया नहीं है और वहां पर वर्ड इस्तेमाल हुआ है मजिस्ट्रेट, तो उसका मतलब होगा कि हम CrpC के हिसाब से जुडिशियल मजिस्ट्रेट के बारे में वहां पर बात कर रहे हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि ये मेट्रोपॉलिटन एरिया होता क्या है। मैंने आपको लास्ट टाइम भी आपको बताया था कि स्टेट गवर्नमेंट उन एरियाज को जिनका पॉपुलेशन वन मिलियन से ज़्यादा होता है, यानी जिसका एरिया का पॉपुलेशन टेन लाख से ज़्यादा होता है, स्टेट गवर्नमेंट एक नोटिफिकेशन के थ्रू उसे डिक्लेयर कर देती है कि ये एरिया एक मेट्रोपॉलिटन एरिया है। ठीक है, चलिए अभी आगे आते हैं। दूसरा वो कहते हैं अगर मान लो हमारा एरिया एक मेट्रोपॉलिटन एरिया है, तो मेट्रोपॉलिटन एरिया में अगर कोई भी वर्ड इस्तेमाल हुआ है और वहां पर लिखा है मजिस्ट्रेट, तो उसका मतलब होगा in reference to metropolitan magistrate. तो वहां पर मेट्रोपॉलिटन एरिया के लिए वर्ड मजिस्ट्रेट को हम कंस्ट्रू करेंगे मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट। ठीक हो गया, क्लियर हो गया इतना। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे हमारे पास है बी क्लॉज, और बी क्लॉज में वो कह रहे हैं अगर मान लो कोई भी हम रेफरेंस ले रहे हैं, मान लीजिए हम कोई भी रेफरेंस ले रहे हैं और रेफरेंस हम ले रहे हैं सेकंड क्लास मजिस्ट्रेट का, सिंपली सिर्फ इतनी बात लिखी है magistrate of the second class, ये नहीं लिखा judicial magistrate of second class या metropolitan magistrate of the first class, ऐसा नहीं लिखा, सिर्फ इतना वर्ड लिखा हुआ है magistrate of the second class. तो इसको कैसे कंस्ट्रू किया जाएगा, इसका मीनिंग कैसे ड्रॉ किया जाएगा? तो इस कॉन्टेक्स्ट में वो कहते हैं shall in relation to the area outside metropolitan area construed in reference to judicial magistrate of the second class. तो अगर वो एरिया मेट्रोपॉलिटन एरिया नहीं है तो वहां पर हम उसको मानेंगे कि ये मजिस्ट्रेट जुडिशियल मजिस्ट्रेट है सेकंड क्लास का। यानी अगर सिंपली कोई एरिया है जो कि मेट्रोपॉलिटन एरिया नहीं है और वहां पर शब्द इस्तेमाल हुआ है magistrate of the second class, तो उसका मीनिंग होगा judicial magistrate of the second class. Correct. चलिए आगे आते हैं। लेकिन अगर यही हमने वर्ड इस्तेमाल किया है किसी मेट्रोपॉलिटन एरिया के लिए, तो वहां पर हम वर्ड का इस्तेमाल करेंगे मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट की तरह से, मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट की तरह से। सर हम यहां पर मजिस्ट्रेट या metropolitan magistrate of the second class नहीं बोलेंगे, नहीं, हम कभी भी ये नहीं बोलते metropolitan magistrate of the second class. हाँ, जुडिशियल मजिस्ट्रेट के बारे में बोलते हैं हम judicial magistrate of the second class. ठीक होगी बात, तो इतनी बात आप समझ लीजिए। जरा एक सेकंड रुकिए, मैं जरा इसको वाइब्रेशन में डाल देता हूँ, अदरवाइज बीच में डिस्टर्बेंस होगा। और आपको भी बीच में रिंग टोन की आवाज़ आएगी, तो इसलिए मैंने अपने मोबाइल को जो है वो वाइब्रेशन वाइब्रेशन में डाल दिया। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तीसरा क्लॉज है हमारे पास any reference to magistrate of the first class. अगर हम फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट का रेफरेंस ले रहे हैं तो उसका क्या मतलब होगा? अगर एरिया मेट्रोपॉलिटन एरिया है तो वहां पर हम उस मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के बारे में बात कर रहे हैं जो उस एरिया के जुरिस्डिक्शन को एक्सरसाइज कर रहा होगा। यानी कि अगर हम कहीं पर भी मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के बारे में बात करें तो वो फर्स्ट क्लास या सेकंड क्लास हम नहीं लिखते, उसको हम सिर्फ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट बोलते हैं। अगर चाहे वो फर्स्ट क्लास का हो चाहे सेकंड क्लास का हो, इससे फर्क नहीं पड़ रहा। ठीक हो गया। तो ये बात उन्होंने क्लॉज नंबर सी में बोली है कि अगर हमने कहीं पर भी रेफरेंस लिया है magistrate of the first class का और एरिया हमारा मेट्रोपॉलिटन एरिया है, तो उसको हम कंस्ट्रू करेंगे कि magistrate, metropolitan magistrate exercising jurisdiction in that area. यानी कि अगर मजिस्ट्रेट द फर्स्ट क्लास है और एरिया मेट्रोपॉलिटन एरिया है तो इसका मतलब ये निकलेगा कि हम वहां के मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के बारे में बात कर रहे हैं जो उस एरिया के जुरिस्डिक्शन को एक्सरसाइज कर रहा होगा। ठीक है जी, क्लियर हो गई बात। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे है हमारे पास इसी का सी का क्लॉज नंबर टू, और सी के क्लॉज नंबर टू में वो कह रहे हैं in reference to any other area, यानी कि अदर देन मेट्रोपॉलिटन एरिया के बारे में बात कर रहे हैं। तो वहां पर अगर हमने कहीं पर भी शब्द इस्तेमाल हुआ है फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट, तो उसका मतलब होगा judicial magistrate of the first class. ठीक हो गया। तो ये तो हो गया हमारा क्लॉज नंबर थ्री का, आपका क्लॉज नंबर थ्री का सब क्लॉज नंबर वन और टू, ये हमारे कंप्लीट हो गए। नेक्स्ट आते हैं डी क्लॉज पर। डी क्लॉज स्क्रीन पर देखिए, D clause any reference to chief judicial magistrate, जिसको हम सीजेएम भी बोलते हैं। अगर हम कोई भी रेफरेंस ले रहे हैं CrpC में कहीं पर भी सीजेएम लिखा हुआ है और एरिया है हमारा मेट्रोपॉलिटन एरिया का, तो वहां पर हम उनको सीजेएम यानी कि चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट की जगह पर हम उसको बोलेंगे chief metropolitan magistrate. Metropolitan area में हम कभी भी सीजेएम यानी कि चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट को चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट नहीं बोलते, तो क्या बोलते हैं? चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट बोलते हैं। ठीक हो गया। और जो एरिया मेट्रोपॉलिटन एरिया नहीं होते वहां पर हम चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट को चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट ही बोलते हैं। ठीक हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे वो कहते हैं in this court unless the context otherwise require, any reference to the court of judicial magistrate shall in relation to metropolitan area be construed as reference to the court of metropolitan magistrate for that area. यानी कि अगर मान लीजिए कोई एरिया मेट्रोपॉलिटन एरिया है और वहां पर हम कोर्ट ऑफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट के बारे में बात कर रहे हैं, मैं दोबारा बोल रहा हूं, कोई भी मेट्रोपॉलिटन एरिया है और वहां पर हम वर्ड यूज कर रहे हैं कोर्ट ऑफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट, तो इसका मतलब ये निकलेगा कि हम वहां पर court of metropolitan area of that area के बारे में बात कर रहे हैं। तो जब कभी भी, एक बेसिक सी बात बता देता हूं, जब कभी भी एरिया मेट्रोपॉलिटन एरिया होगा तो वहां पर उस मजिस्ट्रेट के नाम के आगे मेट्रोपॉलिटन जरूर लगेगा, जैसे कि chief metropolitan magistrate, metropolitan magistrate, ठीक है। इस तरह से हमको इसको याद रखना है। बहुत सिंपल है, कुछ टेक्निकलिटी नहीं है, कुछ लॉजिक फालतू का नहीं लगा हुआ है इसमें, स्ट्रेट फॉरवर्ड बात है कि मेट्रोपॉलिटन एरिया में जो मजिस्ट्रेट्स होते हैं वो मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट्स होते हैं और जो उनके चीफ होते हैं वो चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट होते हैं। सिंपल सी बात है। बाकी first class magistrate, second class magistrate, ये जो भी हैं इनके आगे हम जुडिशियल मजिस्ट्रेट लगा सकते हैं, जैसे फर्स्ट क्लास जुडिशियल मजिस्ट्रेट या सेकंड क्लास जुडिशियल मजिस्ट्रेट, ऐसा हम यूज कर सकते हैं वर्ड्स को। नेक्स्ट आते हैं section नंबर 3 के सब section नंबर 3 पर, और यहां पर वो कह रहे हैं unless the context otherwise require any reference in the enactment pass before the commencement of this code. यानी कि हमारा जो CrpC है, ये CrpC का पूरा नाम क्या है? Criminal Procedure Code 1973। इस एक्ट से पहले अगर कोई भी रेफरेंस लिया जा रहा था, हमारे CrpC 1973 से पहले अगर कोई भी रेफरेंस लिया जा रहा था तो उस रेफरेंस के बारे में बात कर रहे हैं। तो अगर मान लो हमने कोई रेफरेंस लिया magistrate of the first class का, और इस एक्ट के पास होने से पहले अगर हम कोई भी रेफरेंस ले रहे हैं मजिस्ट्रेट ऑफ द फर्स्ट क्लास का, तो उसका क्या मीनिंग माना जाएगा? तो उसको हम मानेंगे judicial magistrate of the first class. अगर कहीं पर भी लिखा है magistrate of the first class तो उसका मतलब है judicial magistrate of the first class, यानी इस एक्ट के पास होने से पहले भी सिचुएशन सेम ही थी जैसे कि आज हम स्टडी कर रहे हैं। इसी तरह से अगर हमने magistrate of the second class बोला तो उसका मतलब होगा judicial magistrate of the second class. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा कभी-कभी आप लोगों ने ना कुछ शब्दों का इस्तेमाल किया होगा, सुना भी होगा, पढ़ा भी होगा। जैसे कि हम लोग वर्ड इस्तेमाल करते हैं प्रेसिडेंसी मजिस्ट्रेट, या हम लोग वर्ड इस्तेमाल करते हैं चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट या chief presidency magistrate. Presidency magistrate या चीफ प्रेसिडेंसी मजिस्ट्रेट, इसका क्या मीनिंग है? तो यहां पर वो कहते हैं अगर ये शब्द हमारे इस कोड के पास होने से पहले इस्तेमाल हो रहा है तो हमारे इस CrpC के रेफरेंस के लिए 1973 वाली CrpC के लिए उसको कैसे मानेंगे, उसका क्या मतलब निकालेंगे? तो इसका मतलब होगा मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट और चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट, यानी प्रेसिडेंसी मजिस्ट्रेट को तो हम बोल देंगे मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट, और जो चीफ प्रेसिडेंसी मजिस्ट्रेट है उनको बोल देंगे चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट। ठीक हो गया। तो पहले जो शब्द इस्तेमाल हो रहे थे प्रेसिडेंसी मजिस्ट्रेट, तो आज के वो क्या है? आज के वो मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट है। पुराने वाले CrpC में अगर लिखा था चीफ प्रेसिडेंसी मजिस्ट्रेट, तो आज के कौन से मजिस्ट्रेट हैं वो? आज के वो हैं चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट। ठीक हो गया, क्लियर होगी बात।
चलो अभी आगे आते हैं। डी क्लॉज देखिए, डी क्लॉज में वो कहते हैं to any area which is included in the metropolitan area as a reference to such metropolitan area and any reference to the magistrate of the first class or of the second class in relation to such area shall be construed as a reference to the metropolitan magistrate exercising jurisdiction in such area. तो मान लो कोई भी एरिया है जो मेट्रोपॉलिटन एरिया है जिसमें हमने किसी फर्स्ट क्लास या सेकंड क्लास मजिस्ट्रेट के बारे में बात की है, यानी कि अगर हम किसी भी फर्स्ट क्लास या सेकंड क्लास मजिस्ट्रेट के बारे में बात कर रहे हैं और वो मजिस्ट्रेट्स किसी भी मेट्रोपॉलिटन एरिया में अपने जुरिस्डिक्शन को एक्सरसाइज कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये निकला कि उस एरिया के मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के बारे में हम बात कर रहे हैं। मैंने थोड़ी देर पहले भी आपसे कहा था कि हम कभी भी magistrate, metropolitan magistrate of the first class या metropolitan magistrate of the second class word इस्तेमाल नहीं करते, हम सिर्फ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट वर्ड इस्तेमाल करते हैं। तो अगर कोई भी एरिया 1973 CrpC से पहले अगर कोई है और उसका रेफरेंस लिया है, तो वहां के अगर हम फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट के बारे में बात करें या सेकंड क्लास के बारे में बात करें, तो इसका मतलब हम ये हुआ कि हम वहां पर उसके मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के बारे में बात कर रहे हैं। नेक्स्ट आते हैं section नंबर 3 के सबसेक्शन नंबर 4 पर। यहां पर वो कह रहे हैं where under any law other than this code, यानी कि CrpC के अलावा किसी और कानून के बारे में बात कर रहे हैं। The function exercisable by the magistrate relate to the matter which involve the appreciation or sifting of evidence or formulation of any decision. यानी कि मान लो कोई मजिस्ट्रेट कोई अपना फंक्शन एक्सरसाइज कर रहा है, अपनी पावर एक्सरसाइज कर रहा है, और वो अपनी ऐसी पावर एक्सरसाइज करते हुए किसी एविडेंस को अप्रिशिएट कर रहा है, क्लोजली उसे स्क्रूटनाइज कर रहा है, अपने किसी डिसीजन को फॉर्मुलेट कर रहा है, जिसकी वजह से वो किसी पर्सन को कोई पनिशमेंट दे रहा है या उसे पेनल्टी पर, अ, एक्सपोज कर रहा है या उसे डिटेंशन में रख रहा है किसी कस्टडी में, जब तक मान लो इन्वेस्टिगेशन पेंडिंग पड़ी है, मान लो इंक्वायरी पेंडिंग पड़ी है, कोई ट्रायल पेंडिंग पड़ा हुआ है, और इस इंक्वायरी, इस इन्वेस्टिगेशन, इस ट्रायल के दौरान वो किसी भी एविडेंस का अप्रिसिएशन कर रहा है या किसी पर्सन को पनिश कर रहा है या डिटेंशन में डिटेन कर रहा है, तो इसके कॉन्टेक्स्ट में वो कहते हैं और would have the effect of sending him for the trial before any court, और या फिर मान लो किसी केस को कमिट करके किसी कोर्ट के पास भेज रहा है या ट्रायल के लिए उसे कमिट कर रहा है, तो यहां पर हमारे जो CrPC 1973 के जो प्रोविजंस हैं, 1973 CrPC 1973 के प्रोविजंस वो जुडिशियल मजिस्ट्रेट एक्सरसाइज कर सकेगा। तो हो सकता है इस कानून में जो CrpC में बात लिखी गई है और हमारे पास कोई और लॉ है और उस लॉ से हम उस आदमी को प्रोसिक्यूट कर रहे हैं, मान लो ipc है तो ipc तो हम जानते हैं CrpC से गवर्न होती है, लेकिन मान लो कोई स्पेशल लॉज है तो स्पेशल लॉ में अगर कोई बात लिखी है फिर तो उसके हिसाब से होगा, अगर वो नहीं लिखी तो फिर हम CrpC में जो भी जुडिशियल मजिस्ट्रेट के जो पावर्स हैं वही पावर्स हम उसको यहां पर CrpC के हिसाब से ही एक्सरसाइज करवाएंगे। आगे देखते हैं section नंबर 4 पर। Section नंबर 4 ये कह रहा है trial of offences under IPC and other offences. कई बार क्या होता है कि कुछ ऑफेंसेस जो ट्राई करती है कोर्ट वो ipc के होते हैं और कई बार ऐसा भी होता है कोई स्पेशल लॉज होते हैं। स्पेशल लॉज मैं आपको अपने प्रीवियस सेशंस में भी बता चुका हूं, जैसे कि एनडीपीएस एक्ट हो गया या फूड एंड न्यूट्रिशन एक्ट हो गया, है ना, ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट हो गया, मकोका हो गया, इस तरह से बड़े सारे स्पेशल एनेक्टमेंट्स हैं। तो यहां पर section नंबर 4 उन ऑफेंसेस के ट्रायल के बारे में बात कर रहा है। तो दो तरह की कैटेगरी है, एक तो ipc वाली हो गई और दूसरी अदर देन ipc कोई स्पेशल लॉज हो सकते हैं। अगर उनका कोई भी ट्रायल होना है तो उसके लिए हमारे CrpC के प्रोविजंस कैसे अप्लाई करेंगे, हम उसके बारे में यहां पर बात करने वाले हैं। तो सबसेक्शन नंबर 1 ये कह रहा है all offences under IPC shall be investigated, inquired और tried and otherwise dealt with accordance to the provisions hereinafter contained. यानी कि ipc के ऑफेंसेस को ट्राई करने के लिए, इंक्वायर करने के लिए, इन्वेस्टिगेट करने के लिए हमारे जो प्रोविजंस हैं वो वही लगेंगे जो CrpC में प्रोवाइड किए हुए हैं। ipc के ऑफेंसेस को इन्वेस्टिगेट करने के लिए, इंक्वायर करने के लिए, ट्राई करने के लिए CrpC ही लागू होगी, ये कह रहा है section नंबर 4 का सबसेक्शन नंबर 1। और मान लो ipc वाले ऑफेंसेस नहीं है, ipc वाले सेक्शंस नहीं है, तो फिर उनका ट्रायल कैसे चलेगा? तो इस कॉन्टेक्स्ट में वो कहते हैं all offences other than those laws shall be dealt और investigated, inquired और tried with accordance to the same provisions. यानी कि अगर मान लो हमारे पास कोई और लॉ है तो वो भी हमारे CrpC से गवर्न हो सकते हैं, लेकिन ये एब्सोल्यूट रूल नहीं है, क्योंकि यहां पर वो कह रहे हैं but subject to any enactment for time being in force regulating the manner of the place of investigating, inquiring, trying और otherwise dealing with such offences. हो सकता है उस पर्टिकुलर लॉ में उसकी प्लेस ऑफ इंक्वायरी के बारे में, किसी कोर्ट के बारे में कोई और मैनर दिया हो, उसको ट्राई करने का कोई और तरीका दिया हो, तो फिर हमें उस पर्टिकुलर स्पेशल लॉ को देखना होगा। अगर वहां पर कोई प्रोसीजर दिया है तो उस प्रोसीजर को फॉलो करेंगे। अगर स्पेशल लॉ में किसी भी तरह का कोई प्रोसीजर दिया ही नहीं, कुछ भी मेंशन नहीं किया, तब हमको सिर्फ CrpC से ही उस ऑफेंस को ट्राई करना होगा और उसी से ही हमें उसको सारी प्रोसीडिंग्स को कन्वेन करना होगा।
तो ये कह रहा है section नंबर 4 का सबसेक्शन नंबर 2। देखो मैं यहाँ पर सेक्शंस का रेफरेंस स्पेशल ले रहा हूं इसलिए ताकि जब कभी भी प्री में या मेंस में आप आंसर राइटिंग करो या कोई भी एक ऑप्शन चूज करो आंसर देने के लिए, आपको सेक्शंस भी अच्छे से याद हो, उनके रेफरेंसेस भी आपको अच्छे से याद हो। तो ये हुआ हमारा section नंबर 4। तो चलो जल्दी से अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमारे पास नेक्स्ट section कौन सा है। नेक्स्ट section है हमारे पास section नंबर 5। Section नंबर 5 बेसिकली यहां पर एक सेविंग क्लॉज है। अब ये सेविंग क्लॉज क्या कहता है? वो कहता है nothing contained in this code shall in absence of a specific provision to the contrary affect any special और local law for time in force. यानी कि हमारे CrpC में ऐसा कुछ नहीं है जो किसी स्पेशल लॉ को या लोकल लॉ को अदरवाइज प्रभावित करता हो, उनको अदरवाइज इफेक्ट करता हो। यानी कि अगर कहीं पर भी कोई बात स्पेशल लॉ में लिखी है तो स्पेशल लॉ का ओवरराइडिंग इफेक्ट हमारे CrpC पर होगा। अगर कोई बात सीआर, अगर किसी स्पेशल लॉ में कोई बात नहीं लिखी तो फिर हमारा CrpC लगेगा। मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं, CrpC के प्रोविजंस तब लगते हैं जब किसी स्पेशल लॉ में किसी पर्टिकुलर प्रोसीजर को प्रेस्क्राइब नहीं किया हुआ होता, और अगर मान लो कोई प्रेस्क्राइब किया होता है, कुछ पर्टिकुलर पॉइंट मेंशन की होती है, तो फिर हमको CrpC को फॉलो नहीं करना होता, फिर जो स्पेशल लॉ में लिखा होता है उसी को फॉलो करना होता है। तो यही बात इन्होंने यहां पर लिखी है कि that nothing contained in this code shall in absence of a specific provision to the contrary affect any special और local law for time being in force. यानी कि अगर कोई बात किसी स्पेशल लॉ में लिखी है, किसी लोकल लॉ में लिखी है, तो वही प्रिवेल करेगी, CrpC प्रिवेल नहीं करेगा। अगर नहीं लिखी तो फिर CrpC प्रिवेल कर जाएगा। और एनी स्पेशल जुरिडिक्शन और पावर कंफर्ड और special form of procedure prescribed by any other law for time being in force. वही बात यहां पर मैं बोल रहा हूं ना, वही लिखा उन्होंने कि मान लो अगर कोई पर्टिकुलर कोर्ट का जुरिडिक्शन के बारे में उन्होंने स्पेशल लॉ में लिखा है तो वो पर्टिकुलर स्पेशल लॉ ही उसका जुरिडिक्शन एक्सरसाइज करेगी। जो पावर्स वहां पर दी गई हैं कोर्ट्स को, तो फिर वही कोर्ट्स वो पावर्स एक्सरसाइज करेंगी। और अगर कोई प्रोसीजर नहीं दिया तो फिर भाई हमारे पास तो यार CrpC है ही, वही हम लगा देंगे, उसी को हम फॉलो करेंगे। So this is all in relation to section number 3, section number 4 and section number 5। मैं समझता हूं पूरा सेशन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा और जल्दी मुलाकात करेंगे आपके साथ बाकी और सेक्शंस के साथ। तब तक के लिए आप मुझे परमिट कीजिए, आज के लिए इतना ही। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।